हेलो दोस्तों सोगत है आप सब को चैनल में ये मैंने एमेजुन से कुछ मंगाया है एक माउस है बट सेही में ये माउस बहुत ही कमाल गाए मैंने अभी तक खोल के देखा नहीं अनबॉक्सिंग का मैं दिखा देता हूं आपको यहां पर देखिए भाई सहाब हबीब मंडोल यह नोगर मिल यह मने अर्थ नोगर मॉबागरा आपको अन्वान प्यांप हाऊस नंबर वन पांप हाउस वसीर हाट पिन कोर्ट 743293 जोन और जोन और प्राइमरी स्कूल दिख लिए देख लेटें इसका अंडर क्या सेही में माउस दिया है तो कि अनलाइन वालगा तो व बिल दिया है इसमें देखते हैं क्या प्राइज था मालूम नहीं यार मुझे प्राइज है 329 रुपीज 40 रुपीज डिलिवरी चार्ज है 369 यह प्रोड़क्ट आप किसी दूसरा ओनलाइन एप से और करेंगे तो इसका प्राइज रहेगा 499 रुपीज जबकि इसको मैंने एमेजोन से ओडर किया है जिसका प्राइज मुझे मिला है 329 रुपीज का और 40 रुपीज जो है डिलिवरी चार्ज मतलब 369 रुपीज का मुझे टोटल पड़ाया है चलिए देख लेते अब इस माउंस के बारे में और क्या है इसका फांक्षन चले कोईन पोर जी हर्ट्स अद वार्लेस पांस है यह जाकू लेकर आ गया कटा नहीं कट गया कुछ सील तोड़ने वाला जैसा फिलिंग नहीं आ रहा है का यह भाई आ गया है इसके अंदर और क्या है यह सिरिफ माउस बस चलिए यहां पर इसका बैटरी लगता है ठीक है तो यह सिंगल बैटरी से चलेगा और यह क्या है हो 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 यह है में आइटेम इसको हमें एसबी से कनेक्ट करना है CPU लैप्टॉप में और इसके लिए मुझे बैटरी चाहिए तो बैटरी लगा देता हूं यह बैटरी एवरेडी का ब्रैंड न्यू बैटरी लगा रहा हूं यह लग गया यह ओन आप का बटन नहीं दिया गया इसमें वन टू थीरी फोर बटन बराबर चलिए बैटरी लग गया अब हम इसको लैप्टॉप से कनेक्ट करेंगे चलिए मैं लेके चलता हूं अपने लैप्टॉप के स्क्रीन पर जो बहुत ही खराब कंडिशन में है हो गया अब इसको मैं इसमें कनेक्ट कर देता हूं अब इसको मैं इसमें कनेक्ट कर देता हूं सेही में कम्माल का अब जब तक इसको चला होगे नहीं तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि कितना इसमूद काम कर रहा है कि मेरे लैप्टॉप में नेट बंद है तो मैं कोई है कि कोई भी एक वीडियो को उपिन कर लेता हूं यहां पार मेरे पास जॉन वीक मोवी पड़ा हुआ है चैप्टर पूर मेरे कम्पूटर में है यह 123 है तो मैं यह है कौन सा है चली यह वाला पिले कर जाता है भाई जा तो भाई शांत हो जाओ प्रक्रेट आएगा भाई हलो हलो हो गया तो भाई देख रहे हैं इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है आप सीधा इसका जो एड़क्टर है उसको पीची में कनेट कर दीजे तो यह आटोमेटिक वर्क करेगा और इसका जो डिजाइन है वो बहुत ही कमाल का है मुझे तो मज़ा रहा है इसको देखने में चलिए इसका जो लुक है मुझे बहुत ही अच्छा दिख रहा है ये सही में बहुत ही कमाल का है और शाइनिंग है एकदम परफेक्ट पूरा हाथ में आ जाता है कोई दिक्कत नह है और यह सिंटर पीडिया है तो चलिए दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना पुड़ेक्ट का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा आप चाहे तो वहां से भी इसको खरीद सकते हो आज के लिए इतना ही मिलता अगले वीडियो में